नमस्कार, मैं हूँ प्रखर प्रकाश मिश्रा और हमारे मेहमान हैं समाजवादी पार्टी से समाजवादी पार्टी अधिवक्ता सभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष GAURAV BHATIA। उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि वो एक युवा नेता हैं और युवाओं की राजनीति आने वाले टाइम में इस देश का भविष्य तय करेगी, उनसे जानने की कोशिश करेंगे। सोलहवीं लोकसभा के चुनाव दस्तक दे रहे हैं, 80 सीटें आती हैं उत्तर प्रदेश से। इन 80 सीटों पर घमासान है और खास तौर पर दिक्कत यह है समाजवादी पार्टी को कि वो अभी तक अपने टिकट बदल रही है। पहले उन्होंने सबसे पहले घोषित किए और अब वो बदलने पे लगे हैं। कानपुर की सीट है, संभल की सीट है, ऐसा क्यों हो रहा है?
प्रखर जी, मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि चाहे 2012 के असेंबली के इलेक्शन हो, चाहे वो 2014 के लोकसभा के इलेक्शन हो, समाजवादी पार्टी ने अपने प्रत्याशी सबसे पहले घोषित किए। और ये जो अभी बदले जा रहे हैं टिकट, ये क्यों बदले जा रहे हैं, इसके पीछे जाने की ज़रूरत है। बहुत से कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि, आ, मेहनत कर रहे हैं, जो कि वहाँ के कॉन्स्टिट्यूएंसी के वोटर चाहते हैं कि उनको जितवा के लाएं, लेकिन कुछ कैंडिडेट ऐसे भी हैं जहां पे जो हमारे लोकल यूनिट है उनका ये मानना है कि उनसे बेहतर कोई और कैंडिडेट लड़ पाएगा। और भी परिस्थितियां आती हैं, उन सब का आकलन करने के बाद जो हमारी राष्ट्रीय नेतृत्व है वो फैसला लेती है कि कौन सा कैंडिडेट ऐसा कैंडिडेट होगा पार्टी का जो सबसे बेहतर साबित होगा और जीत के आएगा। टिकट बदलना आज जीत के आएगा।
इसमें दिक्कत नहीं आएगी जिसको आपने पहले चुना। राजू श्रीवास्तव कहते घूम रहे हैं कि मैंने कम से कम डेढ़ हजार चाय पी है, डेढ़ सौ सभा की है, लाल टोपी लगा के साइकिल चलाता रहा, अब वहीं के लोग मेरा साथ नहीं दे रहे हैं, खास करके समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता। तो ऐसे लोग आपको नुकसान भी तो पहुंचाएंगे, आप कैसे जीतेंगे इस हालत में?
देखिए, पूरे सम्मान के साथ कहना चाहूँगा, कुछ दिक्कतें ज़रूर आती हैं। किसी व्यक्ति ने अगर मेहनत करी है तो उसकी कुछ उम्मीदें भी होती हैं। जब टिकट कटता है तो कष्ट ज़रूर होता है, लेकिन समाजवादी पार्टी ही एक ऐसी पार्टी है जहां सिर्फ सत्ता के लिए और चुनाव लड़ने के लिए कार्यकर्ता पार्टी से नहीं जुड़ता। ये वो पार्टी है जहां मैं कितने अनगिनत कार्यकर्ताओं को जानता है कि सालों सालों पार्टी की सेवा कर रहे हैं, समाजवाद की सोच को आगे बढ़ा रहे हैं, लेकिन पार्टी का टिकट नहीं मांगा।
आप समाजवाद को आगे बढ़ा रहे हैं, साइकिल रैली चलती है, उल्टी चल देती है। आपको आना है लखनऊ से दिल्ली, आप दिल्ली से लखनऊ चल देते हैं। आपकी साइकिल वाकई में, खास करके मुख्यमंत्री अखिलेश, उन्होंने साइकिल चलाई, अपनी सरकार बना ली। अब की साइकिल चला के क्या वो नेताजी को प्रधानमंत्री बना पाएंगे या इसमें पंक्चर कर देगी बीजेपी?
ये वो साइकिल है जिसको 2012 में भी सबने पंक्चर करने की कोशिश करी, लेकिन पंचर हुई नहीं, सब लोग दरकिनार हो गए। ये वही साइकिल है जो जब रथ रथ यात्रा निकली श्री अखिलेश यादव जी की उत्तर प्रदेश में, तो कोई इसको ज़्यादा गंभीरता से नहीं ले रहा था, लेकिन वही पत्रकार और वही मीडिया इस रथ यात्रा का सही मकसद समझ पाए, उसकी ताकत को समझ पाए और जगह-जगह उनके रथ के पीछे चलने लगे। साइकिल की भी शुरुआत हुई है। दिशा तो आप अपनी उनकी आस्था है। आपने देखा होगा कि जब इसका समापन हुआ लखनऊ में तो एक भारी संख्या में भीड़ वहां थी और एक नई जोश, नई ऊर्जा, और हमारे जो राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय मुलायम सिंह यादव हैं, उन्होंने आशीर्वाद दिया युवाओं को कि आपने हमेशा भारी भूमिका अदा करी है और इस चुनाव में भी आपसे हमें बहुत उम्मीद है।
ऐसा क्या होता है कि आपका समाजवाद खाली उत्तर प्रदेश में आके सिमट जाता है, आप दिल्ली तक नहीं आते, आप मध्य प्रदेश नहीं जाते, आप उत्तर प्रदेश से बाहर
वहाँ पे करीब 20 करोड़ की जनसंख्या है। ये कोई आसान प्रदेश नहीं है, एक बहुत बड़ा से हम एक टाइम पे उनतालीस सीटें जीत चुके हैं। ये अपने आप में कहता है कि ये एक प्रदेश की पार्टी नहीं है, ये कुछ राष्ट्रीय पार्टियों से ज़्यादा बड़ी पार्टी है। लेकिन फिर भी हम चाहेंगे कि जो हमारी सोच है, जो हमारी आज की तारीख में सरकार है, उसके कुशल कार्यों से हमारे मुख्यमंत्री श्री अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में ये पार्टी जो है और प्रदेशों में भी फैले। उत्तर प्रदेश अपने आप में इतना बड़ा एक प्रदेश है कि 80 जहां पे सीटें हों, उसको ये नहीं कहा जा सकता कि अगर हमारी पार्टी का कोई भी व्यक्ति हो तो वो केवल एक प्रदेश में सिमटा हुआ है। ये प्रदेश बहुत महत्वपूर्ण है, ये कई प्रदेशों के मामले में एक साथ बड़ा
ये तो माना ही जाता है, ये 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 माना जाता है कि दिल्ली का रास्ता लखनऊ से होके आता है अगर आपको संसद तक जाना है।
उत्तर प्रदेश से।
अब संसद तक जाना है, आप गणित लगा रहे हैं, ग्यारह पार्टियों और उसी में ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। हमारे संग GAURAV BHATIA मौजूद हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि वो कह रहे हैं गुजरात के दंगों को माफ नहीं किया जा सकता। बीजेपी कह रही है मुजफ्फरनगर में क्या हुआ, मुजफ्फरनगर में दंगे क्यों हुए? सरकार आपकी, प्रशासन आपका, शासन के साथ साथ क्यों नहीं लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन वहाँ सही होती है?
मुजफ्फरनगर दंगे जो हैं वो हुए नहीं थे, वो कराए गए थे।
आपका इंटेलिजेंस क्या कर रहा था?
मैं अभी आपका प्रश्न का जवाब दूँगा अगर आप थोड़ा सा समय दें। गोधरा के जो कांड हुआ और मुजफ्फरनगर के कांड में एक सिमिलैरिटी थी, और वो सिमिलैरिटी थी भाजपा। भाजपा ने वहाँ पे भी रोल किया, उन्हीं के मंत्री माया कोडनानी को कन्विक्ट माना गया है। और मुजफ्फरनगर में जो एमएलए ने किया कि आपने एक फेक वीडियो अफगानिस्तान का अपलोड कर दिया और सर्कुलेट करना स्टार्ट कर दिया। क्या एक राष्ट्रीय पार्टी को ये शोभा देता है? उनसे तो उम्मीद की जाती है, ठीक है आप विपक्ष में हैं, लेकिन आप सौहार्द बनाए रखेंगे। आप सरकार से पूछेंगे कि हमारा कोई कार्य हो जिससे कि सौहार्द बना रहे, हम करने के लिए तैयार हैं। नहीं, ऐसा नहीं था, क्योंकि चाहे आरएसएस हो चाहे बीजेपी हो, वो चाहता है कि उत्तर प्रदेश में दंगे हों, इससे उन्हें राजनीतिक फायदा लगता है, होगा, होगा नहीं लेकिन लगता है। जो एमएलए जिन्होंने ये कार्य किया, जिनके खिलाफ प्रदेश सरकार ने कड़ी कार्रवाई करी, नेशनल सिक्योरिटी एक्ट इन्वोक किया, अरेस्ट किया, उनको जो है मंच से जब नरेंद्र मोदी जी वहाँ जा रहे थे और उनको फेलिसिटेट किया गया। क्या संदेश देना चाह रहे थे वो? अभी मैंने पढ़ा कि उन्हीं जो एमएलए हैं चार, उनके लिए लोकसभा का टिकट मांगा गया, जो कि दंगे करवाएँ और उसके बाद जो लोग दंगे करवाते हैं उनको हीरो बना दें।
वो कहते हैं
शायद उनका दर्द जो वहाँ पीड़ित है शायद जो परिवार हैं, जिनके परिवारजनों की मृत्यु वहाँ हुई, उनका दर्द ये लोग नहीं समझ पाएँगे, क्योंकि इनके लिए वोट बैंक वोट बैंक की पॉलिटिक्स है।
विफलता किसकी है? सरकार आपकी है। कौन विफल है? सरकार आपकी है, है प्रशासन है, पुलिस आपकी है, क्यों नहीं वहां पे पुलिस को कार्रवाई करने दी गई?
सरकार सरकार सरकार, प्रखर जी, सरकार की ज़िम्मेदारी है, इस बात से मैं कतई मना नहीं करूंगा। हमारे मुख्यमंत्री जी ने भी ज़िम्मेदारी ली और अफसोस जताया, लेकिन सरकार ने आज तक किसी भी दंगे में इतना बड़ा पैकेज नहीं दिया गया होगा रिलीफ का जितना हमारे मुख्यमंत्री जी ने दिया। जो मांग आई वो मांग पूरी की गई। आर्मी बुलाने में कोई देरी नहीं की गई। हमने ये चिंता नहीं करी कि आर्मी आएगी तो लोग क्या कहेंगे, प्रदेश सरकार क्या कर रही है। हमने वो किया जो हमें करना चाहिए था और तुरंत किया।
तुरंत पीएससी से क्यों नहीं कार्रवाई करवाई गई? ये बार बार कहा गया।
ये जानकारी शायद आप लोगों के संज्ञान में नहीं है कि वहां पे जो फोर्स थी, पुलिस फोर्स, वहां बढ़ा दी गई तुरंत। लेकिन दंगे ऐसा रूप ले रहे थे क्योंकि उसमें ये लीडर खुद शामिल थे कि उसको उस वक्त कंट्रोल करने के लिए आर्मी की ही जरूरत थी और आर्मी वहां तुरंत आई और दंगों को रोका गया। आज सरकार चाहती है कि जिस भी तरह से हम उनका दर्द बांट सकें और जो सुविधा उनको चाहिए।
उनमें यकीन नहीं पैदा कर पा रही आपकी सरकार। वो अपने गांव को लौटने को तैयार नहीं है, वो शरणार्थी कैंपों में रह रहे हैं।
प्रखर जी, ये मामला सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हो रही थी और फैसला जो है इसका रिजर्व्ड है, लेकिन कुछ तथ्य मैं सिर्फ आपसे बांटना चाहूँगा। सरकार के ही कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स की वजह से सरकार ने क्योंकि विश्वास जीता लोगों का, एक समय पे सितंबर के आसपास इक्यावन हज़ार लोग शरणार्थी थे और तीन महीने के कम समय में वो संख्या जो है तीन हज़ार पे आ गई। अड़तालीस हज़ार शरणार्थी वापस चले गए। ये कैसे हुआ? हमें इसकी वाहवाही नहीं चाहिए क्योंकि ये हमारा कर्तव्य है, हमें ये करना था। लेकिन अगर कोई ये कहे कि सरकार चुप बैठी थी और कुछ नहीं करी थी तो ये भी गलत है, इसका मैं खंडन करता हूं। अड़तालीस हजार लोग वापस अगर गए तो उनका विश्वास सरकार ने ही जीता। श्री अखिलेश यादव जी ने खुद जाके वहां पे पीड़ितों की बात सुनी।
लेकिन अब भी वहां की जनता ये कह रही है कि हमें सिर्फ वोट बैंक की तरह यूज किया जा रहा है। अब भी वहां की जनता कह रही है कि हमारे पास सुविधाएं नहीं हैं। और अगर आप जो कह रहे हैं वो सच है तो बीजेपी कह रही है कि कितने उन लोगों के खिलाफ मुकदमे लिखे गए जिनके नाम थे पुलिस में। आप बीजेपी की तो बात कर रहे हैं, सपा के लोगों के खिलाफ मुकदमे क्यों नहीं लिखे गए?
आपकी जानकारी के लिए मैं ये बता दूं कि ये पहली बार ऐसा हुआ कि कैंप में पुलिस ने जाके और इन कैंपों में एफआईआर लिखी। जहां तक अरेस्ट की बात है, हमने धर्म के परिप्रेक्ष्य में कोई भेदभाव नहीं किया। एक मुजरिम जो होता है वो मुजरिम होता है, उसका कोई धर्म नहीं होता, चाहे वो किसी भी धर्म का था। हमने उसके खिलाफ कार्रवाई करी, सबसे ज़्यादा संख्या में अरेस्ट हुई और इतनी जल्दी एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन सेल बनाया उत्तर प्रदेश ने, जिसमें कि वरिष्ठ सारे अधिकारियों को रखा। और ये हमने देखा कि जो उस क्षेत्र का अधिकारी हो या किसी जात का हो, जो दो वर्ग के बीच में
ठीक, ये आप कह रहे हैं। आप एक चीज और भी समझ रहे हैं, कितना ज्यादा ये दर्द भी देता है या इससे फायदा भी होता है जब विरासत की राजनीति मिलती है। विरासत में सबसे ज्यादा युवा मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश को आप लोगों ने दे दिया समाजवादी पार्टी की तरफ से। आप भी आते हैं, आपको भी विरासत में राजनीति मिली है। कहीं लगता है कि अखिलेश यादव में तजुर्बे की कमी है, लॉ एंड ऑर्डर वो संभाल नहीं पाए?
ये कहना गलत होगा कि लॉ एंड ऑर्डर वो संभाल नहीं पा रहे हैं। वो सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर की बात नहीं, जब आपको विरासत में कुछ मिलता है तो लोग ये कहते हैं कि बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म था और वो मिल गया। शायद अखिलेश यादव जी को जो मिला विरासत में, माननीय मुलायम सिंह जी की जो गुडविल थी, जो उनका आदर किया जाता था, वो भी उन्हें विरासत में मिला और एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी उन्हें मिली कम उम्र में। 2012 के परिणाम जो आए और सपा की एक बहुमत की सरकार आई, उसमें बहुत बड़ा योगदान श्री अखिलेश यादव जी का है। उनकी कर्मठता, उनकी मेहनत, उनका स्वभाव शायद जनता ने पसंद किया और हमें इतनी सीटें दी। मुख्यमंत्री बनने के बाद पहली बार ऐसा हुआ कि मुख्यमंत्री से जनता सीधे जाके मिल सकती थी। आपको उत्तर प्रदेश का पता है, आप उत्तर प्रदेश से ही हैं, वहाँ के दरवाजे आम जनता के लिए बंद हो गए थे, मंत्रियों के लिए भी बंद थे, तो आम जनता की हम क्या बात करें। श्री अखिलेश यादव जी की ही ये सोच थी कि पहली बार इंडस्ट्रियल पॉलिसी आई, पहली बार करप्शन के खिलाफ किसी ने लड़ाई लड़ी तो इस सरकार ने लड़ी।
ठीक है, आपका एक टैगलाइन थी कि उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाएँगे। कहाँ से उत्तम प्रदेश वो बना? आप लगभग लगभग मेरे ख्याल से अगर मैं गलत नहीं हूँ ढाई साल हो रहे हैं होने को आए सरकार को आपकी, दो साल पूरे हो गए, दो साल पूरे हो गए हैं।
दो साल पूरे हुए हैं।
अब जो स्थिति आ रही है उस स्थिति में सीधे तौर पर गुजरात के मुख्यमंत्री कहते हैं कि हम विकास देंगे, विकास पे वो वादा कर रहे हैं। आपके यहां ऐसी कौन सी इंडस्ट्रियल पॉलिसी है जो गुजरात को पीछे छोड़ देगी?
अभी लखनऊ में जो है उसका शिलान्यास किया गया, लखनऊ में मेट्रो आ रही है, ये बहुत बड़ा कदम है, बहुत बड़ी उपलब्धि है। जहां तक बात होती है एक्सप्रेसवे की, तो आगरा से लखनऊ तक जो है एक्सप्रेसवे को ले जाया जा रहा है। जो उसके अलावा पावर प्लांट्स हैं, उत्तर प्रदेश में पावर की कमी रही है और पिछली सरकार ने सुनिश्चित कर दिया कि ये कमी इतनी बढ़ जाए कि आम जनता तक पावर ना पहुंचे और कई हजार करोड़ का नुकसान हो रहा था जो वहाँ पे स्टेट की पावर कंपनीज हैं। नए पावर प्लांट्स लगना शुरुआत हो गई। जो दूरी थी, एक गांव में एक स्टूडेंट था और एक शहर में था, वो दूरी को जो लैपटॉप बांटे हमारे मुख्यमंत्री जी ने, उस दूरी को उन्होंने ख़त्म कर दिया और इसके परिणाम अब सामने आ रहे हैं। एक जो गांव में भी एक लड़का है वो इंटरनेट के थ्रू अप्लाई कर सकता है जॉब को, वो अपना रोजगार पा सकता है उस लैपटॉप से। इतना बड़ा एक प्रोजेक्ट था जिसमें कितने लाख लैपटॉप बांटे गए, लेकिन किसी ने उंगली नहीं उठाई।
पांच हजार करोड़ की आपकी योजना है और उसमें यह कहा जा रहा है, सुन लीजिए, उसमें कहा जा रहा है गांव के अंदर कि इसके अंदर मॉडर्न सॉफ्टवेयर डेवलप नहीं हो सकते, ना लग सकते हैं, उस पर काम नहीं हो सकता।
आप
बच्चों ने पांच पांच हजार में अपने बेच दिए हैं, अब वो कह रहे हैं दोबारा भी बेच देंगे।
मैं आपको बताता हूं कि मैं खुद कंप्यूटर का स्टूडेंट रहा हूं और मैं उसके कॉन्फ़िगरेशन से वाकिफ हूं।
पैंतीस हजार का था। हाँ।
जो कंप्यूटर दिए गए वो बेहतरीन थे हर लिहाज से, हर लिहाज से। और जो भी अगर आप जैसे सॉफ्टवेयर की बात कर रहे हैं तो सॉफ्टवेयर उस पर लोड होते हैं। और आप पूछिएगा जाके गांव में पूछिए या शहर में पूछिए, आपके भी कई जानने वाले होंगे जिन्होंने उसी कंप्यूटर पे टाइपिंग सीखी है, उसी से जॉब पाया है।
आपने एक बात कही कि भ्रष्टाचार के खिलाफ आपकी सरकार लड़ती है, लेकिन बताया यह जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में भ्रष्टाचार है, आपकी सरकार में भी है, और यहां तक बात आती है कि नेताजी के ऊपर आय से अधिक संपत्ति की वजह से मुकदमे चले सुप्रीम कोर्ट में और उन पे आरोप लगे। कहां से इतनी संपत्ति समाजवादी पार्टी के पास आ गई, खास करके नेताजी?
2005 में किसी व्यक्ति ने एक public interest litigation supreme court में फाइल किया। उस लिटिगेशन में उसने कुछ ऐसे तथ्य रखे जिसका कोई आधार नहीं था। सुप्रीम कोर्ट ने सिर्फ इतना कहा कि इसकी प्रिलिमिनरी इंक्वायरी होनी चाहिए। और मैं ये भी बता दूं कि प्रिलिमिनरी इंक्वायरी जो होती है वो एफआईआर रजिस्ट्रेशन से पहले होती है। प्रिलिमिनरी इंक्वायरी हुई और उसमें कोई तथ्य सही नहीं पाए गए और वो सीबीआई ने मुकदमा बंद कर दिया। अब आज की स्थिति ये है कि जो विरोधी पार्टी है वो ये बात ज़रूर उठा सकती है, लेकिन सच्चाई ये है कि उनका 50 साल का जो निचोड़ था वो सामने आ गया और इवन प्रथम दृष्टया कुछ नहीं मिला जिससे कि ये कहा जा सके कि उनकी, उनके ऊपर मुकदमा चलना चाहिए।
यही तो कह रही है बीजेपी कि ये आपको इनाम दिया गया है। सीबीआई ने ये मुकदमा इसलिए वापस कर लिया क्योंकि आप पांच साल सरकार चलवाते रहे यूपीए की और बाहर से समर्थन देते रहे, और भ्रष्टाचार को आप कह रहे हैं आप विरोधी हैं, लेकिन भ्रष्टाचार की जो सरकार थी उसका आप समर्थन कर रहे हैं और आप खुद कह रहे हैं कि कांग्रेस ने भ्रष्टाचार किया।
जो भी कार्रवाई हुई इस मुकदमे में वो सुप्रीम कोर्ट के आदेशों के तहत हुई।
और सबसे बड़ा विरोधी कुछ मुद्दों पे समाजवादी पार्टी रही यूपीए की। आप खुद जानते हैं कि एफडीआई हो, चाहे रिजर्वेशन एंड प्रमोशन हो, और भी कई क्रिमिनल अमेंडमेंट एक्ट आया, उसमें भी समाजवादी पार्टी ने जब ये देखा कि ये देश हित में नहीं है, ये सही नहीं है, या हमसे आम सहमति बना के नहीं बिल पास किया जा रहा, हमने उसका विरोध किया।
तीन वो पॉइंट बता दीजिए जिस तीन पॉइंट से आपको लगता है कि आप 55 से 60 आ जाएँगे। मुझे तो लग रहा है कि आप 15 के आसपास ना कहीं रह जाएँ, जो सर्वे कह रहे हैं।
तीन पॉइंट ये हैं कि कुशल प्रशासन, स्वच्छ छवि और पूरे समाज को अपने साथ लेके चलने का हुनर जो अखिलेश यादव जी में है, वो और कहीं नहीं, लोगों को नहीं दिखाई देता।
मैं फिर कह रहा हूं, अभी अभी सर्वे आया है और उस सर्वे में कहा गया है कि 30% किसान बीजेपी को वोट देने जा रहे हैं। गन्ना किसान परेशान है, आपने भुगतान नहीं किया अभी तक किसानों का, गन्ने का बकाया है।
बीजेपी को आप कहते हैं किसान वोट देने जा रहे हैं, किसान भी भारत के ही नागरिक हैं। किसान भी जब भ्रष्टाचार की बात होती है तो वो उससे पीड़ित होते हैं। धर्म निरपेक्षता जो है वो किसानों को भी बात समझ में आती है। जब गन्ने की जो मूल्य है वो आज तक का सबसे ज़्यादा तय किया जाता है तो वो इस सरकार में किया जाता है। जब कृषक बीमा दुर्घटना योजना की बात होती है तो वो इसी सरकार ने शुरुआत करी है। जब उनको मुफ्त का पानी मिलने की बात होती है तो वो इस सरकार ने लागू किया है। जब बिजली की बात होती है तो वो इस सरकार ने लागू की है। किसानों का हित, किसानों का भविष्य उज्जवल हो, ये समाजवादी पार्टी को छोड़ दीजिए तो किस पार्टी ने देखा है? आप एक बार जाके किसानों से देखिए तो बात करके।
GAURAV BHATIA को लगता है कि आने वाले टाइम में समाजवादी पार्टी अहम भूमिका में नजर आएगी जब 16वीं लोकसभा के परिणाम आ रहे होंगे और उनको लगता है कि एक महती भूमिका समाजवादी पार्टी निभाएगी जब 16वीं लोकसभा का गठन होगा। अब देखते हैं कि यह विश्वास कितने यकीन के संग उस टाइम सामने आएगा जब पिटारा खुल रहा होगा, नतीजे सामने आ रहे होंगे। लेकिन युवा इस देश का किसको लेकर आएगा, सबसे ज्यादा इसी पर सभी पार्टियों की निगाह है। प्रखर प्रकाश मिश्रा को दीजिए इजाजत। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप बने रहें साधना न्यूज के साथ। नमस्कार।